भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। देश की मशहूर गायिका और स्वर कोकिला नाम से जानी जाने वाली Lata Mangeshkar का निधन हो गया है। उनके निधन से बॉलीवुड इंडस्ट्री में शोक की लहर है। राजनीतिक दलों से लेकर बॉलीवुड से जुड़े दिग्गजों ने उनके निधन को अपूर्णीय क्षति बताया है। शिवसेना सांसद संजय राउत ने ट्वीट करके ये जानकारी दी। बीते दिन उनका स्वास्थ्य बिगड़ गया था, जिसके बाद उन्हें आईसीयू से वेंटिलेटर में रखा गया था। वहीं लता जी के निधन पर प्रकाश जावड़ेकर ने एक वीडियो के जरिए श्रद्धांजलि अर्पित की है। तो महान गायिका Lata Mangeshkar अब हमारे बीच नहीं रही, उनका निधन हो गया है। अब पूर्ण क्षति हर कोई बता रहा है देश के लिए, जिस तरह से उनका योगदान रहा है उसको देखते हुए हर कोई आज शोक में डूबा हुआ है, सभी की आंखें नम है। एक अहम योगदान रहा है, छह दशक तक उन्होंने अपना जीवन देश को समर्पित किया, देश के नाम किया, जो देश के लिए गाने गाए, हर भाषाओं में जो गाने गाए और एक अलग ही मुकाम पे पहुंचा दिया बॉलीवुड इंडस्ट्री को। सिर्फ बॉलीवुड के लिए ही नहीं, कई अन्य जगत के लिए भी उन्होंने गाने गाए हैं। देशभक्ति हो या फिर जो है भक्ति गीत हो, सभी में उन्होंने अपनी आवाज़ दी है और एक जो संगीत की दुनिया है उसको अलग मुकाम दिया है। Lata Mangeshkar ने कई अवार्ड्स भी अपने नाम किए, उनको कई अवार्ड से नवाजा भी गया है। उन्नीस सौ उनहत्तर में पद्म भूषण, उन्नीस सौ नवासी में दादा साहब फाल्के, उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म विभूषण, दो हज़ार एक में भारत रत्न, दो हज़ार आठ में भारत की आज़ादी के साठवीं सालगिरह पर one time award for life time achievement, इसका भी सम्मान मिला है Lata Mangeshkar को। उन्नीस सौ बहत्तर में परिचय फिल्म में अपने गाने के लिए बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का नेशनल अवार्ड भी उनके नाम हुआ। उन्नीस सौ चौहत्तर में फिल्म कोरा कागज के लिए भी और फिर उन्नीस सौ नब्बे में फिल्म लेकिन के लिए भी बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड भी उनके नाम रहा। कई सम्मान से नवाजी गई हैं Lata Mangeshkar. सुर कोकिला के नाम से जानी जाती हैं। उनकी आवाज़ इतनी जादुई थी कि उससे हर फिल्म हिट हो जाती थी और ऐसा माना जाता था कि जिस फिल्म में वो अपनी आवाज़ दे देती थी वो फिल्म बुलंदियों को छू लेती थी। हर आवाज़, हर भाषा में उन्होंने अपनी आवाज़ दी है और हर तरह के उन्होंने गीत गाए हैं, लोकगीत हो, देशभक्ति हो या फिर फिल्मी गाने हो। बात करें उनकी करियर की शुरुआत की तो उनको ये संगीत का हुनर अपने पिता से मिला। ये और इनकी बहन दोनों ही संगीत के जगत में अपनी एक अलग ही पहचान रखती हैं और इनके जैसा ना कोई हुआ है और ना कोई होगा, ऐसा माना जा रहा है। अपूर्णीय क्षति है देश के लिए।
बानवे साल की उम्र में उनका कोरोना से निधन हुआ है। उनतीस दिनों से वो अस्पताल में पीड़ित थी, अस्पताल में भर्ती थी और लंबे समय से इलाज उनका चल रहा था आईसीयू में। कल उन्हें वेंटिलेटर पे रखा गया और आज उनका निधन हो गया।
Lata Mangeshkar जी का निधन देश को रुलाया है। वो भारत रत्न थी, हमारे सबके दिलों में बसती थी। उनके जाने का सबको बहुत दुख होता है। वो देशभक्त भी थी। मराठी भाषा, सभी भारतीय भाषाएँ और उसके साथ साथ इतिहास पर भी उसका खास अध्ययन था। उनको हमारी विनम्र श्रद्धांजलि हमेशा याद रहेगी लता, और हमारे साथ रहेगी उनके संगीत से।
तो हर कोई, वो चाहे फिल्मी जगत से हो या फिर नेता हो, राजनेता हो, सभी उन्हें श्रद्धांजलि दे रहा है और परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करी जा रही है। अगर बात करें सोशल मीडिया पर तो काफ़ी एक्टिव भी रहती थी और आज सोशल मीडिया पे भी बाढ़ आ गई है श्रद्धांजलि की, सभी की आंखें नम हैं और एक अहम योगदान रहा है Lata Mangeshkar का, गायिका के रूप में भी और देशभक्त के रूप में भी। जब उनका, उन्होंने फिल्मी गाने तो बहुत से दिए, लेकिन जब उनका ए मेरे वतन के लोगों, ये जब गाना आया तो अलग ही छाप छोड़ गया सभी के दिल पे। जो प्रेम उनको मिला है उनके गानों की वजह से, उनकी संगीत की कला की वजह से, उनकी आवाज की वजह से, वो अमर है, अमिट है, जो कभी मिट नहीं पाएगा। जो उनका अहम योगदान है जिसकी वजह से वो सभी के दिलों में जीवित रहेंगी। कई लोगों की प्रेरणा थी और वो हमेशा प्रेरणा रहेंगी भी, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने संघर्षमय जीवन व्यतीत किया और इस बुलंदी को हासिल किया, ये किसी भी इंसान के लिए आसान नहीं होता है। संघर्ष भरा जीवन रहा Lata Mangeshkar का और उनका अंतिम समय भी संघर्ष में ही गुजरा। कोरोना से संक्रमित थी, निमोनिया भी हो गया और उनतीस दिन अस्पताल में भर्ती रही, जिंदगी और मौत से जूझती रही, एक जंग लड़ती रही जिंदगी की और आखिर में कोरोना से ये जंग हार गई। इस कोरोना काल में हमने कई महान हस्तियों को खोया है, जिसमें अब Lata Mangeshkar जी का नाम भी शामिल हो गया है। कई नामों से इन्हें पुकारा जाता है। आज लता दीदी, लता ताई कई नामों से पुकारा जाता है, कई सम्मान इनके नाम है, कई गायकों की ये प्रेरणा है। आज जितने भी सिंगर हैं या फिर Bollywood हस्तियां हैं, राजनेता हैं, सभी के बीच में इनकी एक अलग पहचान है, इनको अलग ही प्रेम मिला है हर जगत से। बच्चा बूढ़ा सब इन्हें जानते हैं, सब इन्हें प्यार देते हैं। और आज के समय में जिस तरह से संगीत पूरी तरह से बदल गया है और जब Lata Mangeshkar एक महिला होने के बाद इस संगीत की दुनिया में आई और अपने सुरों से उन्होंने जो संगीत की दुनिया में एक क्रांतिकारी परिवर्तन लाया, उसे देश हमेशा याद रखेगा। सिर्फ एक भाषा नहीं, एक सुर नहीं, एक ताल नहीं, हर सुर लय ताल में उन्होंने एक बेहतरीन प्रदर्शन दिया है। एक जो कहते हैं कि सुरों को जो बेहतरीन तरीके से पिरोया है और एक अलग ही रूप दिया है, तो इस वजह से भी वो जानी जाती हैं। अलग अलग फिल्म इंडस्ट्रियों में उन्होंने अपना योगदान दिया, देशभक्ति के गाने उन्होंने गाए, भक्ति गीतों में भी आप उनकी आवाज़ सुन सकते हैं। तो अहम योगदान रहा है, काफ़ी प्यार मिला है और आज ये दुखद घड़ी है, आज हमें ये दुखद समय देखना पड़ रहा है जब हमारे बीच अब Lata Mangeshkar नहीं रही। हालांकि सुबह ही ये खबर सामने आई थी कि अब उनकी हालत स्थिर है। सुबह उनकी बहन ने ये बात कही थी और जानकारी दी थी मीडिया को, लेकिन जब ये दुखद खबर आई तो सभी के होश उड़ गए। आईसीयू में कई दिनों से भर्ती थी और जब बीते दिन उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया तो सब उनसे मिलने पहुंचे। कई बड़ी हस्तियां थी जो उनसे मिलने पहुंची, उनके परिवार के लोगों का तांता लग गया, जितने भी मित्र हैं और जानने वाले परिचित लोग हैं सभी उनसे मिलने, उनका हालचाल जानने पहुंचे। वहीं प्रधानमंत्री की तरफ से भी जब उनकी हालत खराब हुई थी Lata Mangeshkar की, तो उनकी हालत पे नज़र बनाई थी उन्होंने, उनको स्वस्थ होने की कामना भी की थी और साथ ही सोशल मीडिया के माध्यम से कई ऐसे बड़े-बड़े हस्ती हैं जिन्होंने Lata Mangeshkar के स्वस्थ होने की कामना की थी और लगातार सबकी निगाहें उनके स्वास्थ्य पर थी। तो ऐसे समय में उनका जाना काफ़ी दुख देता है। हालांकि अपना एक वो पूरा जीवन जी चुकी थी और कई लोगों की प्रेरणा थी, उन्होंने अपने जीवन में सारे दौर देखे हैं, वो चाहे उपलब्धि के हों या फिर संघर्ष के हों, हर एक दौर देखा है Lata Mangeshkar ने। और अपना जीवन जीने के बाद जाना हालांकि उनके लिए तो संतोषजनक हो सकता है, लेकिन देश के लिए अपूर्णीय क्षति है। सभी इसे एक अपूर्णीय क्षति बता रहे हैं। परिवार में शोक की लहर है, लेकिन जो पूरा देश है वो भी लता जी का परिवार था और पूरे परिवार में आज शोक की लहर देखने को मिल रही है। आज एक युग का अंत हो गया है, एक सुनहरा सफर अब खत्म हो गया है। चाशनी सी मीठी आवाज, टूटे दिलों की दवा को राग, तो जो सुर लय ताल था और जो उनका योगदान था वो अमिट है। और इसी खबर पे हमारे साथ प्लेबैक सिंगर रवि त्रिपाठी जी जुड़ चुके हैं, जो कि Lata Mangeshkar के काफी करीबी हैं, उनके परिवार के ही एक अंग हैं। हमारे साथ रवि त्रिपाठी जी जुड़ चुके हैं, उनसे जानेंगे कि जो योगदान रहा है Lata Mangeshkar जी का, हालांकि पूरे परिवार पे इस वक्त दुखों का पहाड़ टूट गया है। ईश्वर इस कठिन समय में Lata Mangeshkar जी के परिवार को शक्ति प्रदान करे इस दुखद घड़ी को सहने की। हमारी संवेदनाएं परिवार, परिवारजनों के साथ हैं। और हमारे साथ रवि त्रिपाठी जी जुड़े हैं।
जी।
रवि जी, जिस तरह से आज ये दुखों का पहाड़ टूटा है, बहुत ही दुखद घड़ी है, क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से योगदान रहा है और उनको देश का प्यार मिला है, कितना अपने आप को भाग्यशाली महसूस करते हैं आप कि आप उनके परिवार से जुड़े हुए हैं?
जी। जी, बिल्कुल ठीक कहा। आज बहुत ही दुखद, मतलब शब्दों में हम बता नहीं सकते कि कितना दुख है, एक संगीत का युग का समाप्ति हो जाए। और एक बात और भी है, देखिए कि कल सरस्वती पूजा थी और आज सरस्वती विसर्जन के दिन जो हम सब की सरस्वती माता थी लता जी, आज वो अपने धाम को कहेंगे कि प्रस्थान कर चुकी हैं, लेकिन अपनी आवाज के द्वारा, अपने संगीत के द्वारा तो वो अमर हैं हम सबके बीच में।
जी। जी।
और सच में एक सौभाग्य रहा हमारा भी कि मैं इतने सालों से, 20-25 सालों से इतनी अनगिनत बार उनके साथ उनके अलग-अलग रूपों को देखा मैंने बहुत करीब से।
जी।
मैं दूसरे स्वर्ग जी घर में रहा करता था और उनके स्वभाव के बारे में बताऊं कि जो, अ, इतनी साधारण, इतनी डाउन टू पर्सन, इतनी महान कलाकार होने के बाद भी छोटे-छोटे लोगों को, अ, इतना उत्साहित करना, जो कह सकते हैं कि मानवता की अपने आप एक मिसाल थी।
जी। जी।
तो हम मेरे सुरेश वाडकर जी कहते हैं कि वो साक्षात, अ, सरस्वती माता थी, यानी उन संगीत कहाँ से शुरू होता है और उन पे जाके खत्म हो जाता है।
बिल्कुल।
और मानवता के लिए
कई लोगों की प्रेरणा भी रही है रवि जी, जिस तरह से लता जी कई लोगों की प्रेरणा रही हैं, आप भी उनसे जुड़े हुए हैं, तो हम चाहेंगे आप अपने अनुभव बताएं कि संगीत के क्षेत्र से आप भी जुड़े हुए हैं, वो भी जुड़ी हैं, तो किस तरह से आपको वो छोटी-छोटी बातें बताती थी, अपने अनुभव भी साझा करें हमारे साथ।
जी जी कितनी बात है, मैं बताऊं आपको कि जब मैं लखनऊ से यहाँ वापस नया नया सुरेश जी के यहाँ, तो अक्सर वो आया करती थी। जैसे मैं बात कर रहा हूँ ninety eight, ninety nine, two thousand के आसपास की।
जी।
तो वो तीन तीन चार चार घंटे, अ, सुरेश जी के साथ, क्योंकि पारिवारिक संबंध था ही और मैं सुरेश जी के घर में ही रहता था। तो समय ना वो बहुत अच्छी मिमिक्री थी, बहुत अच्छी जोक्स सुनाती थी लोगों की, तो ऐसी कुछ फनी जोक्स मराठी में सुना रही थी।
जी।
तो मैं वहाँ बैठा हुआ था, तो सुरेश जी ने कहा कि ये मेरा शागिर्द है।